Now we will see variation in portfolio types, criteria for including children's work in portfolios. भाई पोर्टफोलियो बनाने कैसे हैं, क्या स्टैंडर्ड होने चाहिए? There are three variations of portfolios that are most used in the field of early childhood education. देखिए तीन मेजर बड़े पोर्टफोलियो हैं, यानी किस तरह से हम चीज़ों को अरेंज कर सकते हैं और उनकी क्या अहमियत है और कौन-कौन सी चीज़ पोर्टफोलियो में आनी चाहिए। The first, the works in progress portfolio. एक पहला जो है हमारा वो वर्क इन प्रोग्रेस का पोर्टफोलियो है, जिसमें जैसे मैंने अर्ज किया एक्टिविटीज साथ के साथ साथ के साथ चलती हैं, जो रोज़मर्रा काम होता है वो इस पोर्टफोलियो में मौजूद होता है। The works in progress portfolio contains stories, artwork, problem solving examples that children are currently working on. तो जो वो रोज़ का रोज़ करते हैं, छोटा छोटा सा कोई वर्कशीट किया है उन्होंने, कोई छोटा सा कार्ड बनाया है, कोई छोटी सी रोल प्लेइंग की है तो उसकी तस्वीर आ जाएगी। इस तरह थोड़ी थोड़ी जो रोज़ की इम्प्रूवमेंट है वो उसमें मौजूद होती है। फिर the second portfolio variation is called the current year portfolio. It contains selections of work that are mutually agreed on for inclusion by the teacher and the child. एक पोर्टफोलियो हमने साल भर के लिए बनाना होता है। अब ये तो बहुत मुश्किल है कि रोज़ के रोज़ जो चीज़ें हम बनाते हैं या बच्चा करता है, वो एक दिन में अगर तीन या चार मजमून पढ़ रहा है तो वो सब में कुछ ना कुछ करेगा, तो वो तो शाम को ही इतना बड़ा पुलंदा बन जाएगा। तो क्या रोज़ के रोज़ हम वो सारा पुलंदा उसमें शामिल करेंगे साल भर के पोर्टफोलियो के लिए? नहीं, हम उसमें से कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जो सिलेक्ट करते जाएंगे। मसलन एक दिन बहुत अच्छा परफॉर्म कर लिया तो उसमें से वो चीज़ निकाली जाएगी, या कोई बड़ी ख़ास एक्टिविटी कर ली है, बहुत अच्छा कहीं ना कहीं उसको देखा आपने कि आज फलां एबिलिटी इसने बड़ी अच्छी इसमें यूज़ की है, तो अब वो बच्चा और आप दोनों मिलके सेलेक्ट करेंगे कि हमारे पोर्टफोलियो में क्या जाएगा और क्या हम उसमें से निकाल लेंगे। ऐसा भी होता है कि कुछ एक्टिविटीज़ बच्चे कर रहे हों तो ज़्यादा बेहतर ना कर पाएँ या वो इनकम्प्लीट रह जाएं या कोई और मसला हो जाए, तो फिर ये होता है कि वो हम वहाँ से निकाल लेंगे। हमें सिर्फ बड़ी ख़ास साफ़ सुथरी और अच्छी जो परफॉर्मेंस है वो रखनी है। फाइनली ज़रा इससे भी एक ज़्यादा बड़ा पोर्टफोलियो है। The third variation is called the permanent portfolio. The permanent portfolios are highly selected examples of a child's curriculum product. अच्छा, कुछ बहुत ही बड़ा किया है जो आप यूं समझते हैं कि इस बच्चे को ता ज़िंदगी याद रखना चाहिए कि जब वो फर्स्ट ग्रेड में था तो उसने क्या बड़ा काम किया, किस तरह की एक बड़ी कोई मार्वलस उसकी कोई पेंटिंग आ गई।
कोई बहुत अच्छा काम कर दिया, कोई मॉरल स्टोरी ऐसी हो गई कि उसने दूसरों के साथ शेयर किया है कुछ चीज़ों को, या उसने अच्छी किसी लीडरशिप कैरेक्टरिस्टिक का मुजाहिरा किया है, या कोई और बहुत ही अच्छा काम, तो वो एक्सक्लूसिवली हम निकालते हैं परमानेंट पोर्टफोलियो बनाने के लिए कि देखिए अगर बच्चा चार ग्रेड के बाद, पाँच ग्रेड के बाद स्कूल से जब जाएगा तो ये पोर्टफोलियो हम उसको उसके साथ देंगे, ये उसका लाइफ टाइम एसेट होगा। असल में पोर्टफोलियो एक बड़ी डिटेल्ड परफॉर्मेंस है जिसका रिकॉर्ड आप साथ के साथ रखते हैं, दिन बाय दिन, जितना रोज़ के रोज़ आपकी चीज़ें जो हैं वो बच्चा करता जाता है वो सारी आप उसमें रखते जाते हैं। और ये एक रिटन एविडेंस होता है, तस्वीरी है, पिक्टोरियल है, एविडेंस है जो आप अपने लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, खुद रिफ्लेक्ट करने के लिए कि आप बच्चों को कैसा गाइड करते हैं, आपका इदारा भी इनको इस्तेमाल करता है, और ख़ास तौर पे आप उनके पेरेंट्स के साथ शेयर करते हैं कि देखें आपका बच्चा कहाँ से कहाँ पहुँच गया और कितनी उसने प्रोग्रेस की, और जब वो पहले दिन आया था तो देखिए कहाँ पे था और आज कहाँ पे है। ये सिर्फ बच्चे की ही कामयाबी नहीं, ये उस्ताद की और इदारे की भी कामयाबी है। इसलिए पोर्टफोलियो को मेंटेन करना असेसमेंट के लिए ना सिर्फ ज़रूरी है, अहम है, बल्कि मुफीद भी है।